Hello guys and welcome to my YouTube channel Tech Boy Mukesh. दोस्तों आज की वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि आज की वीडियो मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि आप अपने vivo v15 यानी कि vivo v15 के फ़ोन में जो battery saver को ऑन कैसे करेंगे। आपकी बैटरी अगर नहीं चल रही तो इस वीडियो को देखने के बाद आपकी बैटरी जो बहुत ज़्यादा चलेगी, काफ़ी अच्छा बैकअप आपको देखने को मिलने वाला है। लाइव प्रूफ दिखाऊँगा। सबसे पहले दोस्तों वीडियो को लाइक कर दीजिए और प्ले स्टोर को ओपन करिए। प्ले स्टोर को ओपन करने के बाद आपको यहाँ पर सर्च करना है battery saver. Battery saver search करने के बाद यही एप्लीकेशन डाउनलोड करना है। यहाँ पे आप पहले मैं आपको दिखा देना चाहता हूँ इस एप्लीकेशन की रेटिंग वगैरह, तो यहाँ आप देख सकते हैं यही एप्लीकेशन है battery saver का, 10 मिलियन से ज़्यादा लोग डाउनलोड कर चुके हैं और 4.0 इसकी रेटिंग है। काफ़ी अच्छा इसको रिव्यू मिला है और battery saver काफ़ी अच्छा ये जो है एप्लीकेशन काफ़ी अच्छा बैटरी सेव करता है। चलिए हम इसको ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद यहाँ पर आप लोगों को कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पर ये फाइनली ओपन हो रहा है। आपको वेट करना है गाइस, आपको वीडियो को एंड तक देखना है, तभी आपको समझ में आएगा क्या कैसे करना है। तो यहाँ पे कुछ ऐसा एनिमेशन देखने को मिल रहा है, तो हम यहाँ से सब कुछ कट कर देते हैं। ओके गाइस, इसके बाद यहाँ पे आप लोग देखेंगे यहाँ पे पूरी डिटेल आप लोगों को देखने को मिल जाती है। यहाँ पे चेकिंग का ऑप्शन है, चेकिंग करके आपकी बैटरी को बता देगा कि यहाँ की बैटरी आपकी कैसी, यहाँ पे टेम्परेचर आपके फ़ोन का बता देगा, वोल्टेज बता देगा, सब कुछ बता देगा। और आगे गाइस मैं बता रहा हूँ इसके जो इंपॉर्टेंट फीचर हैं, इसमें यहाँ पे देख सकते हैं seventy two five seventy two percent जो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं आपका रैम यूज हो चुका है, सेवेंटी सेवन परसेंट यहाँ पे आप लोग कूलिंग वगैरह देख सकते हैं, यहाँ पे थर्टी सेवन है, सब कुछ आप लोग देख सकते हैं। बट आपको यहाँ पे ऑप्टिमाइज नाउ का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इस पर क्लिक करना है। ऑप्टिमाइज नाउ के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद यह चेकिंग कर रहा है और आपकी बैटरी जहाँ कहीं भी जो एप्लीकेशन काफ़ी ज़्यादा बग होते हैं, जिस एप्लीकेशन में इशू होते हैं, वो एप्लीकेशन आपकी बैटरी को काफ़ी ज़्यादा यूज करते हैं, तो उनको ये फिक्स कर देता है, ऑटोमेटिक फिक्स कर देता है। ओके गाइस, यहाँ से अब बैक आते हैं तो यहाँ पे देख सकते हैं ये ग्रीन हो चुका है रेड से। अब यहाँ पे सेवेंटी टू परसेंट यहाँ पे है, इस पर क्लिक करना है, इसको भी हमें फिक्स करना है। आप देख सकते हैं तमाम एप्लीकेशन आपके फ़ोन में है, कचड़े की तरह भरे होते हैं जो आपकी बैटरी को पूरा चूस लेते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं इन पर क्लिक करके आपको इनको ऑप्टिमाइज कर देना है। यहाँ आप देख सकते हैं क्लीन हो चुका है। और आगे जो काफ़ी मैं इंटरेस्टिंग फीचर बताने वाला हूँ, यहाँ आप देख सकते हैं सिक्सटी एट परसेंट हो गए। अब नीचे वाले पर हम क्लिक करते हैं क्लीन अप पर, तो यह भी क्लीन कर दे रहा है पूरा। आपकी जो फ़ोन को काफ़ी ज़्यादा बूस्ट कर देगा, काफ़ी अच्छी स्पीड आएगी, आपके फ़ोन में कोई भी प्रभाव नहीं पड़ेगा, जैसे आपका नया फ़ोन रहता है उस तरीके से चलेगा, सिंपल एकदम बहुत गजब। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं सेवेंटी एट हो गए, सेवेंटी सेवन हो गए। अब यहाँ पे आपको नीचे की तरफ आना है, यहाँ पे अल्ट्रा पावर सेविंग का ऑप्शन दिखाई दे रहा है। अल्ट्रा पावर सेविंग के ऑप्शन पर क्लिक करना है। यह जो आपके सीपीयू को स्कैन करता है और देखता है कौन सी प्रॉब्लम है आपके बैटरी में, जो यहाँ पे आप किस एप्लीकेशन में प्रॉब्लम जो आपकी बैटरी को बैकअप को जो काफ़ी ज़्यादा कम कर दे रहा है, तो यहाँ पे उसको ये फिक्स करता है ऑटोमेटिक। यहाँ आप देख सकते हैं ओवर हीटिंग है, तो यहाँ पे कूल का ऑप्शन, कूल के ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। कूल के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यह आपके सीपीयू वगैरह को, रैम वगैरह को कूल कर देता है। यहाँ पे यहाँ पे आपको देख सकते हैं क्लिक करने के बाद यहाँ पे पूरा ऑप्टिमाइज़ कर देता है आपके फ़ोन को। यहाँ आप देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा कूल हो चुका है। अब इसके बाद यहाँ पे सिक्सटी एट सिक्सटी नाइन ऑटोमेटिक यहाँ पे दिखा रहा है आपके फ़ोन का टेम्परेचर वगैरह। यहाँ पे देख सकते हैं हीटिंग वगैरह बहुत कम हो चुकी है। अब इसके बाद यहाँ पे बैक आ जाते हैं। बैक आने के बाद यहाँ पे आप लोगों को यहाँ पे देख सकते हैं पावर सेवर सेटिंग का ऑप्शन है। पावर सेवर सेटिंग के ऑप्शन पर क्लिक करना है। इसके बाद नीचे अनेबल नाउ का ऑप्शन दिखाई देगा, इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे अलाउ परमिशन पर क्लिक करके इसको परमिशन दे देते हैं। परमिशन देने के बाद यहाँ पे आप लोग और जो इस जो एप्लीकेशन के अंदर कुछ सेटिंग करना चाहते हैं, सेटिंग वगैरह आप लोग अपने हिसाब से यहाँ से कर सकते हैं। ओके गाइस, बट आपको मैं कहूँगा यहाँ पे कुछ भी नहीं करना, ऐसे ही रहने दीजिए। सबसे लास्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करके यहाँ पे आप लोग अपने फ़ोन के पावर मोड को यहाँ पे ऑन कर सकते हैं। जैसे पावर सेविंग मोड है, आप यहाँ से अगर ऑन करना चाहते हैं ऑन कर सकते हैं, बट आपको ऐसे ही रहने देंगे तब भी कोई बात नहीं। इस जो एप्लीकेशन के अंदर भी फीचर है, यहाँ पर जब हम बैक आते हैं तो यहाँ पर आप लोगों को दिखाना चाहेंगे। यहाँ पे सबसे ऊपर आप लोगों को यहाँ पे देख रहे हैं अलर्ट का ऑप्शन दिख रहा है पीले कलर में। सबसे ऊपर जो आपको कोने में क्लिक करना है। इसके बाद सबसे पहले ऑप्शन पे रेड में दिखा रहा है, इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे battery saver का ऑप्शन दिखाई देगा। सबसे पहला आइकन हमारे फ़ोन में है, इस पर क्लिक करके इसको ऑन कर लेंगे। यहाँ आप देख सकते हैं सबसे पहला ऑन हो चुका है। सबसे थर्ड वाला है, थर्ड वाले पर क्लिक करके इस पर क्लिक करेंगे, यहाँ से भी battery saver को हम यहाँ से ऑन कर देंगे। इसके बाद रियल टाइम प्रोटेक्शन है, ये आपकी बैटरी की प्रोटेक्शन करता है, आपके battery backup को काफ़ी ज़्यादा बढ़ाता है। इसके बाद यहाँ पे आप बीच में जो देख रहे हैं स्मार्ट जो सेवर मोड, इस पर क्लिक करके आप जो स्मार्ट सेवर मोड को ऑन कर सकते हैं, जैसे कि बैलेंस मोड, स्लीप मोड और जो सबसे लास्ट में स्टैंड बाई मोड। तो यहाँ पे जैसे बैलेंस मोड में रख देते हैं तो यहाँ पे कुछ एप्लीकेशन को सिर्फ जो बैटरी यूज करने की अनुमति देता है। इसके बाद स्लीप मोड है, जब आप सोने जाते हैं तो उस समय जो कुछ एप्लीकेशन को देता है। और सबसे लास्ट में जो स्टैंड बाय मोड, अगर इस पर क्लिक कर देते हैं तो काफ़ी कम जो एप्लीकेशन को बैटरी यूज करने की अनुमति देता है, जिससे कि आपकी बैटरी काफ़ी ज़्यादा चलती है। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ गाइस वीडियो को लाइक ज़रूर करिए।